जैसा कि आप सबको पता है कि जो आपका jssc है, jharkhand excise Constable, झारखंड उत्पाद सिपाही के लिए वैकेंसी रिलीज़ कर चुका है और उसका फॉर्म भराने जल्दी आपका स्टार्ट हो जाएगा, ट्वेंटी फिफ्थ से आपका भराने स्टार्ट हो जाएगा। तो आप लोग पहली बात तो टाइम से फॉर्म फिलअप कर लेना यार, और गलती मत करना इस बार फॉर्म भरने में, क्योंकि बहुत सारे candidates हैं वो जिन्होंने jssc के लिए भी cgl के लिए अप्लाई किया है, उन्होंने फॉर्म भरने में काफ़ी ज़्यादा गलतियाँ कर दी है, जिसके कारण वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। हालांकि उनको एडिट करने का ऑप्शन दिया जाएगा, लेकिन भी वो मतलब एक रहता है ना यार मन में कि थोड़ा सा खटक जाता है कि फॉर्म सही से भराऊँ या नहीं भराऊँ। तो बेसिक सा आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए आपको jssc जो आपका झारखंड उत्पाद कांस्टेबल के जो भी है उस पोस्ट के लिए क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए, jharkhand excise Constable के पोस्ट के लिए कैसा कैसा सिलेबस डिस्ट्रीब्यूशन है और कैसे कैसे आपको कवर करना है चीज़ों को, उसके बारे में आज के इस वीडियो में बहुत शॉर्ट टाइम पे मैं आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश करूँगा। मैं हमेशा से बोलता हूँ जो झारखंड जो आपका स्टेट का जो भी एग्जाम होता है ना, वो एज कंपेयर टू सेंटर के एग्जामिनेशन में वो कुछ हद तक उसका कॉम्पिटिटिवनेस कम रहता है। पहली बात, candidates कम अप्लाई करते हैं, ठीक है, और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं यार। देखो झारखंड से रिलेटेड हो तो झारखंड से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा। आप पढ़ रहे हो मान लो इंडिया के बारे में पढ़ रहे हो तो एक वोल इंडिया के बारे में काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड पढ़ना पड़ता है, जबकि आप जैसे झारखंड में आ जाते हो तो चीज़ें सिमट जाती हैं। खैर देखते हैं, सिलेबस तो हालांकि ईजी है, मैं पहले बता दूँ सिलेबस ईजी है। तो एज यूजुअल जो आपका jssc में कंडीशन है, यहाँ पे भी आपको कौन से पेपर, थ्री पेपर होने वाले हैं ना। पहला पेपर आपका जो लैंग्वेज पेपर होने वाला है, ये तो आपका कंपलसरी रहेगा, हिंदी भाषा का रहेगा, एट्टी क्वेश्चन रहेंगे, अंग्रेजी भाषा का रहेगा, फोर्टी क्वेश्चन रहेगा। और ये पेपर जो आपका रहेगा पेपर वन, वो बस क्वालिफाइंग इन नेचर रहेगा, इसको आपके साथ जो आपका मेरिट लिस्ट बनेगा उस पर ऐड नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो तीन पेपर कौन कौन से, पहला तो ये लैंग्वेज पेपर हो गया, दूसरा आपका ये आपका लैंग्वेज पेपर जो आपको सिलेक्ट करना है खुद से, ये लैंग्वेज पेपर आपका कंपलसरी रहेगा, ये आपको सिलेक्ट करना रहेगा, है ना। तो इसमें आप देखो उर्दू, संथाली जो कुछ भी यहाँ पर लैंग्वेज दिया हुआ है, तो उसी में से आपको सिलेक्ट करना है एक लैंग्वेज को। और मोस्टली जो हिंदी बैकग्राउंड से आते हैं तो वो ये चूज़ कर सकते हो, खोरठा और नागपुरी, इसमें आपको दिक्कत नहीं आने वाली है। और तीसरे की बात करें, अच्छा तो ये इसका मार्क्स जुटेगा, है ना। ये जो पेपर टू है लैंग्वेज पेपर जो आप ऑप्शनल पे लोगे अपने सिलेक्शन पे, तो उसका मार्क्स आपका मेरिट लिस्ट पे जुटने वाला है। थर्ड पेपर जो आपका है वो है बेसिक सा जो आपका क्वेश्चन वगैरह, जो आपका मेन, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल तो है ही इसका डेफिनेटली। इसमें आप देखो कौन कौन सा सिलेबस है। पहले बात सामान्य अध्ययन है, झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान है, सामान्य विज्ञान है और सामान्य गणित है। आप देखोगे क्या हुआ ना कि जो आपका jssc था cgl, jssc का जो cgl था उसमें आपका क्या था, कंप्यूटर भी था, इसमें कंप्यूटर आपको हटा दिया गया है, कंप्यूटर है ही नहीं। तो चलो जिन लोगों को कंप्यूटर से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रहा था तो उनके लिए तो बेटर ही है।
देखो क्वेश्चन का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है इसमें, सबकी बात करूंगा, ठीक है। देखो फर्स्ट ऑफ ऑल सब में थर्टी परसेंट आपको लाना जरूरी है, तभी आप क्वालिफाई होगे। ये आपका बेसिक सा मिनिमम क्वालिफिकेशन के लिए बात करता है। पेपर वन जो है उसमें बस आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है। ऐसा देखो ये इसका पहले डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं ना, पेपर वन और इसका, उसके बाद मैं डिस्कस करूँगा कैसे आपको प्रिपरेशन करना है। हालांकि पेपर वन का डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं। देखो पेपर वन जो आपका भाषा लैंग्वेज है ना, उसमें हिंदी और इंग्लिश का, तो इंग्लिश का जो आपका क्वेश्चन आएगा फोर्टी मार्क्स का, ये दोनों मिला के आएगा, और हिंदी में आपका ट्वेंटी और सिक्सटी का ये कंबाइन आपका आने वाला है। अब देखो अंग्रेजी तो हालांकि कम ही रखा गया है और क्वेश्चन भी काफ़ी ईजी वे में रहते हैं, क्वेश्चन ऐसा नहीं ज़्यादा हाई फाई रहते हैं, ऐसा नहीं रहता है। तो अंग्रेजी में जो अनसीन पैसेज आएंगे बीस क्वेश्चन रहेंगे और व्याकरण में भी बीस क्वेश्चन रहेंगे। अच्छा नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। अब ऐसा नहीं सोच लो कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नेगेटिव मार्किंग है, तो आप उन सब चीज़ों का ध्यान रखना। हिंदी में बात करें तो हिंदी में अनसीन पैसेज रहेगा जो जो आपने कभी नहीं देखा, वैसे अनुच्छेद रहेंगे, उसमें आपका ट्वेंटी क्वेश्चन रहेंगे। और जो आपका व्याकरण है, व्याकरण से थर्टी क्वेश्चन आएंगे। तो व्याकरण का आप टेंथ क्लास का कोई सा भी ग्रामर बुक उठा लो, बहुत अच्छे तरीके से ग्रामर दिया गया हो, हिंदी व्याकरण दिया गया हो, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप समझ जाओगे। शायद एक गोल्डन का बुक आता था, मैंने टेंथ में पढ़ रखा था, हाँ गोल्डन का एक बुक आता था, बहुत बेहतरीन बुक है वो व्याकरण के लिए। तो छोटे छोटे क्वेश्चन बनते हैं, काफ़ी अच्छा सा नॉलेज होना चाहिए व्याकरण का, तो इस ये आपका कवर हो जाना चाहिए। चूँकि इसका मार्क्स ऐड नहीं होगा, बस थर्टी परसेंट लाना है, क्वालिफाइंग इन नेचर है, तो वो आप इजीली कवर कर लोगे। और मोस्टली जो कोई भी प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इसको इजीली कवर कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं सेकंड पेपर का, है ना। तो सेकंड पेपर में क्या है, ये आपका लैंग्वेज है। तो लैंग्वेज में भी वही आपका क्या होगा ना, मैंने जैसे आपको jssc बताया था, बोलोगे तो इसमें भी डिटेल करा दूंगा, कोई अगर पर्टिकुलर लैंग्वेज का चाहिए आपको तो। तो क्या होगा कि जो भी लैंग्वेज पेपर रहेंगे उसमें आपका एक ग्रामर पोर्शन आएगा और एक कुछ लोकगीत लोक कथा उसी से रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे और उसी से लेके क्वेश्चन बनेंगे। सौ क्वेश्चन रहेंगे इसमें, है ना। और इसको इसमें आप जितना मार्क्स स्कोर कर सको आपके लिए बेनिफिट होगा। तो वैसे ही सब्जेक्ट को चूज़ करना जिसमें आप ज़्यादा स्कोर कर सको, क्योंकि इसका मार्क्स भी आपका मेरिट लिस्ट पे ऐड होने वाला है। अब बात करते हैं इस पेपर की, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेपर हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड भी हो जाता है। देखो गणित से बहुत कम क्वेश्चन है, टेन क्वेश्चन है, तो गणित बहुत ईजी लेवल का पूछा जाएगा आपको, ऐसा नहीं सोचना कि बहुत हाई फाई गणित होगा, बहुत ईजी लेवल में क्वेश्चन रहेंगे। एसएससी से भी कम लेवल में रहते हैं, आप समझ सकते हो एमटीएस वगैरह के लेवल में क्वेश्चन रहते हैं, ज़्यादा टफेस्ट क्वेश्चन नहीं रहते। जनरल साइंस का आपको कुछ क्वेश्चन आना चाहिए, ये भी ईजी रहता है। जैसे अगर किसी ने रेलवे की प्रिपरेशन कर रखी हुई है तो उनको उनके लिए बेहतर हो सकता है। हालांकि आपको जनरल साइंस पढ़ना है, ज़्यादा टफ नहीं पढ़ना है, टेंथ तक आप जनरल साइंस कवर कर लोगे तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इनफ हो जाएगा। और इसीलिए आप ट्वेंटी कवर, ट्वेंटी में से कम से कम सेवेंटी एटी आप इजीली कवर कर सकते हो।
झारखंड जी जी की। तो सबसे ज़्यादा वेटेज यही रहता है चूँकि स्टेट का एग्जामिनेशन है तो झारखंड से रिलेटेड तो क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। अब देखो, जो लोग jssc की प्रिपरेशन कर रहे हो, जो लोग जेपीएससी के लेके पढ़ रखे थे और उनका झारखंड जी के अच्छा से कवर है, तो डेफिनेटली देखो स्टूडेंट कहाँ मार खाते हैं, मैं हमेशा से बोलता हूँ झारखंड के एग्जामिनेशन में स्टूडेंट यही मार खाते हैं झारखंड के जीके में, क्योंकि सामान्य अध्ययन हर एग्जाम में आपको चाहिए, जनरल साइंस भी मोस्टली आपको एग्जामिनेशन में चाहिए होता है, आप एसएससी की बात करो या रेलवे की बात करो, अदर कुछ एग्जामिनेशन में नहीं चाहिए होता है। गणित आपको हर एग्जामिनेशन में चाहिए होता है। तो ये तीनों पोर्शन ऐसे हैं जो हर एक एग्जाम में मोस्टली चाहिए होते हैं, तो हर किसी का अच्छा रहता है ये। देखो गणित दस मार्क्स, यहाँ से तो आपको दस में दस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन भी छूटना नहीं चाहिए, सिंपल सा लॉजिक। और बहुत सारे स्टूडेंट रहेंगे जो पूरा दस दस अटेम्प्ट करके आएंगे। यहाँ से आपका seventeen to nineteen question easily हो जाना चाहिए, मोस्टली सेवनटीन क्वेश्चन तो हर किसी से बनना चाहिए। बाकी सामान्य अध्ययन में ये आपका पोर्शन है, ये भी ज़्यादा पोर्शन है, चालीस क्वेश्चन है, तो इसको भी लेके आपको प्रिपरेशन करनी होगी। लूसेंट वगैरह में ठीक है, सोर्सेस है लूसेंट, मैं बेसिकली अगर मुझसे कोई पूछे तो ठीक है आप लोग पढ़ सकते हो लूसेंट जब अगर शुरुआती दौर पे पढ़ते हो तो, लेकिन मुझे वो सोर्स उतना अच्छा नहीं लगता है क्योंकि मैंने तो जब भी कवर किया है जीके वगैरह वो कवर किया तो बहुत सारे सोर्सेस से कवर किया है। हालांकि आपको एक पर्टिकुलर सोर्सेस पे होता क्या है ना, देखो जो आपका लूसेंट का जो बुक है ना, उसमें आपको जो चीज़ें हैं वो सिलसिलेवार ढंग से नहीं दी हुई है, इसीलिए उसको पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट को प्रॉब्लम आता है। जब तक आप उसको कनेक्ट करके नहीं पढ़ पाओगे तो आपको याद भी नहीं रहता है। तो देखो यहाँ सब रटने वाले हैं, यहाँ रटने, यहाँ पर आप जितना ज़्यादा मेहनत करोगे झारखंड जीके को लेके आपको उतना बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। और वैसे कैंडिडेट्स जो इंग्लिश में प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिनको हिंदी नहीं आता है, तो मैं बोलूँगा मनीष रंजन का बुक ले लो यार, दिक्कत मत लो। बहुत सारे और भी कुछ एक दो राइटर के बुक आते हैं, लेकिन मनीष रंजन का बुक ले लो, बेहतर है। और एक बुक पे रिले करो, ज़्यादा सोर्सेस पे रिले मत करो, लेकिन हाँ उसी को बेहतर तरीके से पढ़ो, क्योंकि क्वेश्चन बनेंगे बुक से अच्छे खासे क्वेश्चन बन जाते हैं। और हिंदी के लिए भी आप मनीष रंजन ले सकते हो। बाकी आपका जो समसामयिक का जो आता है करंट अफेयर्स वो आप कवर करो, और झारखंड जीके को अच्छे से कवर करो, यहाँ से क्वेश्चन आएंगे और बहुत अच्छे मार्क्स आपको देखे जाएंगे। सामान्य ज्ञान कोई ज़्यादा टफेस्ट नहीं रहता है, कहीं से भी पढ़ सकते हो, समसामयिक से पढ़ सकते हो। करंट अफेयर इसमें जानना पड़ेगा, जो आपका general current affair India level पे भी रहता है, तो ये कुछ ज़्यादा टफेस्ट नहीं रहता है, बहुत जो नॉन रहते हैं ना वही चीज़ें का क्वेश्चन रहते हैं। तो बेसिक से ये दो घंटा का आपका एग्जामिनेशन होने वाला है, हर एक पेपर आपका दो दो घंटा का होगा, तो बी प्रिपेयर। और कोई भी ऐसा कोई क्वेरीज हो, कहीं पे किसी पोर्शन पर डाउट आ रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों के लिए उस पर्टिकुलर टॉपिक पे एक वीडियो ले आऊँ, डेडिकेटेड वीडियो, ताकि आपको समझने में आसानी हो। और यार सब्सक्राइब नहीं करो चैनल को, जिस चैनल को सब्सक्राइब करो, अपना प्यार तो है ना, लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और जुड़ जाओ हमारे icd classes के साथ। मिलता हूँ किसी और वीडियो में। जय हिंद।